मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं धर्म-शिक्षा। मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं प्रॉपर्टी खरीदने का अक्टूबर 2022 में कौन कौन सा दिन शुभ रहने वाला है, किन किन दिनों में आप प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। प्रॉपर्टी आपका किसी भी प्रकार का हो सकता है, किसी की खेत के लिए ज़मीन हो सकती है, कोई घर बनाने के लिए ज़मीन खरीद सकता है, कोई फ्लैट खरीद सकता है, कोई बना बनाया मकान खरीद सकता है, कोई अपनी दुकान खरीद सकता है। प्रॉपर्टी किसी भी प्रकार की हो, उसमें काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी कमाई हमारी लगती है। ज़्यादातर लोग उसे लोन लेकर खरीदते हैं। तो ऐसे में अच्छे मुहूर्त का चयन होना आवश्यक है, क्योंकि जब भी हम प्रॉपर्टी खरीदते हैं हमारे मन में एक ही बात चलती है कि इस प्रॉपर्टी का उपभोग मैं तो कर ही पाऊँ, साथ ही मेरे बेटे पोते और उनके बेटे पोते भी कर पाएँ। तो इसके लिए अच्छे मुहूर्त में ही प्रॉपर्टी को खरीदना चाहिए। प्रॉपर्टी खरीदने का मुहूर्त मैं आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले एक नज़र डाल लेते हैं उन परिस्थितियों पर जिन परिस्थितियों में तो बिल्कुल भी प्रॉपर्टी नहीं खरीदना चाहिए हमें। तो आइए नोट कर लीजिए। पहला, शनिवार और मंगलवार को प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहिए। जब आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं प्रॉपर्टी के मालिक बनते हैं, उसी चीज़ का मुहूर्त होता है। दूसरा, राहु काल हर रोज ही आता है, तो जो राहु काल का कालखंड है, समय है, उस समय में प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन ना हो जाए, इस बात का भी ध्यान रखें। तीसरा, भद्रा, भद्रा यानी कि विष्टिकरण, जब भी विष्टिकरण यानी कि भद्रा आए तब तब भी प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहिए। भद्रा और राहु काल दोनों की जानकारी हमारे चैनल पर हर रोज पंचांग का वीडियो आता है, उसमें आपको समय समय पर मिलती रहती है। चौथा, आपकी राशि से जब चंद्रमा की स्थिति चौथे, आठवें या बारहवें भाव में हो तो भी प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन उस दिन नहीं कराना चाहिए। पांचवा, पंचक हर महीने ही आता है, जब जब पंचक रहे तब तब भी प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहिए, इसमें भी नुकसान होता है। तो लगे हाथों आइए जान लेते हैं कि अक्टूबर में पंचक कब से कब तक रहने वाला है। तो गुरुवार 6 अक्टूबर को सुबह के आठ बजकर तैंतालीस मिनट से पंचक आरंभ होगा, जो कि सोमवार 10 अक्टूबर को शाम के पांच बजकर दस मिनट पर समाप्त होगा। अर्थात गुरुवार 6 अक्टूबर से लेकर सोमवार 10 अक्टूबर तक पंचक चलेगा, इसमें प्रॉपर्टी ना खरीदें। इस महीने कुल 4 लंबे मुहूर्त बन रहे हैं प्रॉपर्टी खरीदने के। हो सकता है आपको किसी भी कारण से ये मुहूर्त सूट ना करे, किन्हीं के पैसे अरेंज नहीं हो पाए, अगली पार्टी रेडी नहीं हो पाई, अलग अलग लोग अलग अलग तरह की परेशानी, या फिर राशि के अनुसार राहु काल और भद्रा को छांट कर आप मुहूर्त अपने लिए चाहते हैं, व्यक्तिगत तौर पर अपने हिसाब से मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं, तो घबराने की कोई बात नहीं है। इस व्हाट्सएप नंबर पे आपको संपर्क करना है और व्हाट्सएप में लिखना है प्रॉपर्टी मुहूर्त। यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ दो सौ इक्यावन रुपये की दक्षिणा राशि जमा करवाकर अपने लिए प्रॉपर्टी मुहूर्त व्यक्तिगत तौर पर निकलवा सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं कौन कौन से दिन शुभ बन रहे हैं प्रॉपर्टी खरीदने के लिए। तो पहला मुहूर्त बनेगा शुक्रवार 14 अक्टूबर 2022 को। इस दिन तिथि क्रमशः पंचमी और षष्ठी रहने वाली है। नक्षत्र क्रमशः रोहिणी और मृगशिरा रहने वाला है।
शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक, अर्थात आपके यहाँ जब से जब तक प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन का ऑफिस खुला रहे आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। दूसरा शुभ मुहूर्त का निर्माण हो रहा है गुरुवार 20 अक्टूबर 2022 को। इस दिन तिथि क्रमशः दसवीं और एकादशी रहने वाली है। नक्षत्र अश्लेषा और मघा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा दिन के दो बजकर छह मिनट से लेकर अहोरात्रि तक। इस दिन दो बजकर छह मिनट तक भद्रा रहेगा, तो भद्रा के बाद यानी कि दो बजकर छह मिनट से ही आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। राहु काल का ध्यान हर रोज रखना आवश्यक है। तीसरा शुभ मुहूर्त बन रहा है शुक्रवार 21 अक्टूबर 2022 को। इस दिन क्रमशः तिथियां रहने वाली है एकादशी और द्वादशी। नक्षत्र क्रमशः मघा और पूर्वा फाल्गुनी रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक, अर्थात जब से जब तक इस दिन आपके यहाँ प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन का ऑफिस खुला रहे आप रजिस्ट्री करा सकते हैं। राहु काल का ध्यान रखना यहाँ भी आवश्यक है। चौथा और इस महीने का सबसे अंतिम शुभ मुहूर्त बन रहा है गुरुवार 27 अक्टूबर 2022 को। इस दिन तिथि क्रमशः द्वितीया और तृतीया रहने वाली है। नक्षत्र क्रमशः विशाखा और अनुराधा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक। तो इस दिन भी जब तक आपके यहाँ प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन का ऑफिस खुला रहे आप रजिस्ट्री करा सकते हैं। राहु काल का ध्यान रखना यहाँ भी आवश्यक है। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको अक्टूबर 2022 का प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन का शुभ मुहूर्त बताया है। अगर आप व्यक्तिगत तौर पर मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं तो मैंने आपको बता ही दिया, आपको इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है और व्हाट्सएप पर लिखना है प्रॉपर्टी मुहूर्त। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।